नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का अपने आपके अपने यूट्यूब चैनल जिसको नाम है एक्स्प्लोर विद एमकेवी तो दोस्तों आज मैं आपको लेकर के आया हूँ जैतपुर गाउं में जहां पर पंडित धिरेंदर शाष्ट्री जी अपनी कथा वाचक शुरू करेंगे और श्रीमत बागवत कथा सुनने के लिए आप भी यहाँ पर जरूर पदा रहे हैं तो दोस्तों यहाँ पर जैसे भी आप आएंगे यहाँ पर क्या इंतिजाम है रुकने का और जो यहाँ पर सुनने का है गा कैसी लाइटिंग और पंखा पानी बिजली की विवस्ता है वो सब आपको वीडियो के माद्यम से पता चलेगी और जो भी शरदालू जन यहाँ पर रुकेंगे आकर के उनके लिए भोजन प्रसाद की भी विवस्ता मुफ्त में की गई है तो लंगर विवस्ता भी आप सबको यहाँ पर 24 गंटे लगातार मिलेगी बैठने के लिए यहाँ पर बहुत ही अतिवत्तम विवस्ता की गई है जिसको आप यहाँ पर देखके ही समझ पाएंगे डीपो मेट्रो स्टेशन के ब्रिज पे से बाहर आते हुए यह आपको यहाँ पर टेंट दिखाई देने शुरू हो जाएंगे और बहुरा दूसरी तरफ और जहाँ पर कथा होगी बाकी की डेटेल्स आपको आगे वीडियो में देता हूँ तो दोस्तों देख सकते हो आप अभी यहाँ पर भी तेयारियां राज जिन जोर शोर से चल रही हैं और यहाँ पर भी एक गेट बनाया जाएगा जिसका समान यहां रखा हुआ है और पूरी तेयारी यहां पर करी जारी है श्रीमत बागवत कथा को सनाने के लिए यहां पर पहुँच रहे हैं ध्रेंदर कृष्ण शास्त्री जी जो की बाबा बागिश्वर के नाम से मशहूर हैं और अपनी बहुत ही कम उम्र में अधिक से अधिक प्रसदी प्राप्त कर चुके हैं जैदपुर गाओं में जिस जंगय कथा होने जा रही है उस साइडियां लेफ्ट साइड पर बेरिकेटिंग करने के लिए लकड़ी के पोल जमीन में गाड़ दिये हैं और इन पर कटीली तारें भी लगाई जाएंगी तांकि कोई दूसरी तरफ पार करके इनको ना जाए और सीधा सड़क मार्क पे चबे दोस्तों इसी दौर से यहां के बक्तों को कथा सुनने के लिए जाने के लिए एंट्री मिलेगी और देख सकते हैं आप अभी से यहां पर कितनी सारी गाड़ियां पहुँच चुकी हैं तो आईए अब आप भी मेरे साथ चलिए और आज आठ जुलाई को दुपएर ढ़ाई वजे तक यहां क्या तैयारियां हो चुकी हैं को सब आपको अंदर दिखाओंगा ले जाकर के अभी बारिश भी होके चुकी है उस वज़े से यहां मेरे मेरे काफी पानी भी भर चुका है मेरे यहां यहांहाद मेरे भी पानी भर गया है और मैदान को समतल करने के लिए यहां पर लगातार काम चल रहा है JCB मशीन द्वारा और जितनी भी गाड़ी इस टम यहां अंदर मैदान में आ चुकी है उनको बाहर भेजा जा रहा है वो सामने आप JCB आते वे देखते हो जहां पर भी ज़्यादा पानी बराबा है और उसमें मिट्टी डाल कर उस मैदान के गड़े को समतल करने के लिए यह JCB मशीन अपना काम कर रही है बारिश होने की जैसे सड़के तोड़ी जो केमपरेरी बनाई थी तूट गई हैं उन्हीं को वेवस्थित कर रहे हैं दुबारा से यहां जिस मैदान में शिरीमत भागवत कथा होने जा रही है पंडित धिरिंदर शास्री द्वारा वहां पर ये सामने भगवा रंका अनुमान जी के चित्रवादा द्वजा को गाड़ दिया गया है तो दोस्तों इस से आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कैसा यहां पर प्रबंध है क्या तैयारिया है तो दोस्तों मैं लेकर के आगया हूँ उसी मैदान में जहां पर ये टेंट वेवस्था की गई है जिसमें शिरीमत भागवत कथा शुरू होगी और यहाँ पे लाखों की संख्या में शरधालू जन पहुँचेंगे कथा को सुनने के लिए दोस्तों अब मैं आपको बिल्कुल ही टेंट के पास लेकर के आ गया हूँ और इन टेंट के बारे मैं आपको जानकारी देना चाहूँगा कि यह जापानी टेंट कहलाए जाते हैं और इनकी खासियत यह है कि यह बिल्कुल वाटर प्रूफ होते हैं कितनी भी बारिश क्यों न आ जाए इन में से पानी रिस्ता नहीं है तो जब भी धिरेंदर शास्री जी की जहां पर भी इस तरह की कथा होती है तो बक्तों के अनुमान के आने के हिसाब से अनगिनित संख्या आने के हिसाब से इस तरह की टेंटों का आयोजन किया जाता है तो यहाँ पर इतने बड़े बड़े टेंट तीन लगे हैं एक ये दो और तीसरा वो रहा तो इन सबी तीनों टेंटों में कथा को सुनने के लिए आने वाले शरधालू जन बैठेंगे और यहाँ पर अभी जो भी इंतिजाम चल रहा है वो आपको मैं यहाँ बिल्कुल दिखा रहा हूँ लाइव हिसाब से आज आठ जुलाई समय हुआ है साड़े तीन बजे का कल नौ जुलाई यहाँ पर निकलेगी कलश यात्रा तो कलश यात्रा का क्या समय होगा वो भी आपको बताने वाला हूँ और दस जुलाई से सोला जुलाई तक श्रीमत भागवत कथा सुनाई जाएगी पंडित धिरेंदर शास्त्री द्वाराजी यहाँ आप सामने देख रहे हो बीजे पी के कुछ नेता और प्रशाशनिक अधिकारी उनके साथ हैं यहाँ की विवस्ता को देखने के लिए यहाँ टेंट के भीतर आए हैं जमीन पर तीन इंच मोटे कम से कम तख़त बिच्छाए गए हैं तांकि यह जो उपर दरियां लगी हैं और इन पर गदे भी बिच्छे होगे तो यह पानी से सीले ना उस करके ऐसा अच्छा इंतिजाम किया हुआ है इन सभी पंडालों के अंदर यह बैरी केटिंग की रैलिंग यहाँ पर लाके रख दी हैं और इनकी तैयारियां वहाँ सामने शुरू हो रही है और दोस्तों आपको जान करके खुशी होगी यहाँ पर आने वाले हैं उत्तर परदेश के मुख्य मंत्री योगी अधित्यनाथ और वरिंदावन से बाबा रामदेव जी आपको जान करके शुरू होगी कि यहाँ पर कथा को सुनने के लिए और परवचन देने के लिए देश भर से पांसो से अधिक महंत पिठा दिश्वर पुजारी और पंडे जी यहाँ पर हिसाब लेंगे इस सभा का एक बैरिकेटिंग मैंने आपको दिखाई थी जो कि अभी जमीन पर गिरी वी थी उसको लगाया नहीं गया था दूसरी बैरिकेटिंग यह वाली है कि शरदालों को हिस्सों में अलग-अलग बैठाये जाएगा तांकि भीड का दबाव ज़्यादा ना हो और यह दूसरी र पर तक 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 तो विछा दिये हैं पानी से और सीलं से दरियों को गद्धों को बचाने के लिए अभी इन पर दरी और गद्धे विछाना बाकी हैं तो वो भी आज राद तक तयार हो जाने की संभावना है गी आपको जानकर बहुत खुशी होगी कि यहां पर होने वाली श्री मद भागवत कथा जो कि धिरेंदर शास्त्री जी यहां पर करने वाले हैं यह अब तक कि उनकी सबसे बड़ी कथा होगी और इसमें कम से कम 10 से 12 लाख लोगों के पहुँचने का अनुमान लगाया जा रहा है अब मैं आपको आगया हूँ तीसरी बैरिकेटिंग के पास ले करके तो दोस्तो यहां बैरिकेटिंग के पास में आप देख सकते हो कि बिलकुल रास्ता आगे जाने का बंद है तो जो भी यहां पहले पहुँचेगा वो आगे बैठने में कामियाब हो जाएगा और उतन जा रहा है कि मंच को सजाने के लिए सहारनपुर से एक विशेश सिंहासन मंगाया जाएगा पंडित धिरेंदर क्रिशन शास्त्री जी के लिए जिस पर बैठके वो कथा का वाचन करेंगे और मंच को सजाने के लिए जम्मू से फूल आएंगे इसके अलवा विरिंदावन से भी फूलों को मंगाया गया है और यहाँ पर बिचाए गए कार्पेट जो की जम्मू से मंगवाए गए हैं यहाँ मिली जानकरी के अनुसार से वही सब मैं आपको यहाँ दिखा रहा हूँ और यह जो आप पहले नंबर का पंडाल देख रहे हैं इसमें नीचे तीन इंच मोटे फट्टे उसके उपर लाल और हरी दरी और फिर कार्पेट बिचा के त्यार कर दिया गया है यहाँ पर लगे तीनों पंडाल ऐसा बताया जा रहा है कि करीब चार लाख वर्ग फुट एरिया में यह लगे हुए हैं जिसमें रोज आना जो भी भगत आएंगे एक लाख डेड़ लाख दो लाख वो सभी अराम से यहाँ पर बैट करके इस कथा का अनंद ले पाएंगे दोस्तों अब मैं आपको उस गैदरी में ले करके चल रहा हूँ जिस गैदरी से होते हुए आप इन पंडालों में जाएंगे बैठने के लिए पंडे जी की कथा सुनने के लिए अभी यहाँ पर इंतिजाम किये जा रहे हैं एक दिन का समय बाकी है कल होगी यहाँ पर कलश यात्रा तो अभी समय अपने पास बहुत है और आपके लिए सारी सूचनाय लगातर सही पहुँचें वो मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ तो दोनों तरफ जो पंडाद लगे हुए हैं इधर से ऐसे अंट्री हो जाएगी और आप बैठने के लिए चले जाएंगे यह यहाँ पे जूमर भी आ चुके हैं लगाने के लिए और आप देख सकते हो वहाँ पर सामने बहुत सारे कूलर रखे हुए हैं जो कि शर्दालू जनों को अच्छी ठंडी शुद हवा मिलती रहे उसी परपस से यहाँ लगाये जाएने वाले हैंगे और यह आप देख रहे हैं पंडाल की छट सामने हैं पंडाल पे लगा हुआ मंच इस ओर्गिनाइजर के जो कारे करता हैं जिनके हाथ में यह संचालन हैगा वो हैं अबेतियागी जी और वो हैं कौवन तियागी जी सर कलश यात्रा के लिए और बता दीजे कितने बज़े शुरू होगी और कहां से शुरू होके कहां तक आएगी जी और बाकी जो यहाँ पर आ करके अब रुकेंगे रात के लिए अभी आपने वैसे दो बताया कि आगे कम्मुईटी सेंटर इसकूल और यहाँ पर भी में बताना चाहिए जैसे कि ये सामने चोटे वाले टेंट लगे हैं वो किस इन के लिए हैंगे जैसे कि पीने के पानी की विवस्ता गर्मी में बहुत ज्यादा परेशानी में डाल देती है और संख्या यहां आने वाले शर्दालों की बहुत ज्यादा होगी तो उनका भी इंतिजाम साब अच्छा मिलेगा सबको जी ठीक है धन्यवाज़े बक्तों ने फिर सेवा की हुई है जी बोल पाटर सबसे चल रहा देंगो सुन्द पीने के उसको हो जागी है ठीक है धन्यव लेजिए यहां पर मंच की भी अब आपको मैं जनकारी दे देता हूँ बिल्कुल मंच के पास आपको लेकर के मैं आ चुका हूँ और मंच की उंचाई आप जमीन से देख सकते हैं काफी उंची बनाई गई है जिस पर पंडित श्री धिरेंदर कृष्ण जी बैठेंगे और जो यहां की विवस्था को देखने के लिए यहां पर मौका मौायना पर पहुंचे हूए हैंगे और पीछे मंच को सजाने के लिए तयार करने के लिए बहुत जोर शोर से तयारियों को किया जा रहा है देख सकते हैं मंच कितना विशाल हैगा और यहां पर आवाब भी आप देख सकते हैं जो यहां पर sound system है DJ system जिसको आप कह सकते हैं speaker बोल सकते हैं वो यहां पर कितने बड़े बड़े आयोंच कम से कम 4-4 feet height के हैंगे यह और मंच को भी जमीन से 6 feet उंचा बनाए गया है दोस्तों सामने मंद पर बैठ करके बाबा बागेश्वर धाम जी यहां से श्री मद भगवत कथा का मुख से अपने वाचन करेंगे और इदर राइट हैंड साइड पर नेतागन और परशासनिक अधिकारी बैठेंगे और यहां लेफ्ट हैंड साइड पर जो भी पिठा दीश्वर आएंगे महंत आएंगे पुजारी आएंगे सन्यासी जी आएंगे वो इस साइड लेफ्ट हैंड साइड पर बैठाने के लिए उनके व्यवस्था की गई है करीब पांसो पुजारी पीठा दीश्वर महंत आदी यहां पर पहुंचने की उमीद है कि और कई बड़े बड़े नेतागण यहां पर पहुंचेंगे तो दोस्तों आपके लिए मैंने एक छोटा सा प्रयास करा है जैदपुर गाउं में होने वाली श्रीमत बागवत गथा उस सुनने के लिए आप यहां पर जरूर पदारें और कथा का आनन्द लें और यहां पर सीड़ियां सेट की जा रही है इनी सीड़ियों पर चड़कर बाबा बागवशर धाम चड़कर के उपर आएंगे त्यारा बारा बारा टेबल लगीनियां वहां से लेकर यहां तेगी और अभी तैयारियां है ऐसी क्योंकि दस जुलाई से होनी है कथा शुरू तो इसलिए यहां पर अभी कर्रिकरम इसका काम मंच को करने का लगा हुआ है और यह है वो स्टेज जिस पर बैठ करके पंडित धिरेंद्र शास्त्री जी कथा का बाचन करेंगी और सुमने वादे यहां सामने बैठे होंगे देख सकते हैं आफ सामने की अभी तेयारियां आधी अलूरी हैं जो की आज रहत तक पूरी कर ली जाएंगी और यहां पर अधिकारी गण बार बार प्रशाशनिक अधिकारी यहां पर लोग पहुँची रहे हैं वेवस्था का इंतिजाम देखने के लिए स्टेज भी तीन मंजला बनाया है पहली मंजल यह वाली है फिर दूसरी यह और फिर तीसरी यहां पर और यह चौत्री मंजल यहां पर यहां पर पंड़जी बैठके अपनी कथा का श्रीमत भागवत कथा यहां आने वाले शरदादों को सुनाएंगे दोस्तों पंडित धिरेंदर शास्ट्री जी द्वारा कथा वाचन को अगर आप सुनना चाते हैं तो आपको आना होगा जैदपुर गाउं में और यहां तक पहुंचने के लिए आपको आप दिल्ली में कहीं पर भी रहते हों या बाहर से दिल्ली में पहुंचे हों किसी भ पैदल जब आप चलेंगे बिलू लाइन से एक्वा मेट्रो स्टेशन की और तो 300 मेटर का बीच में डिस्टेंस है उसको क्रॉस करने के बाद में आपको वहां से टिकट लेना होगा डिपो नाम के मेट्रो स्टेशन का जो कि जैदपुर गाउं के बिल्कुल नजदीक ही ल आएंगे तो आपको सामने ही मुखे द्वार मिल जाएगा जो की मेट्रो स्टेशन से करीब 200 मीटर की दूरी पर है और यहां तक पहुंचने के लिए आपको कोई भी कन्वेंस आदी लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी और अगर आप अपनी प्राइविट किसी कन्वेंस से तो उसको आपको लेकर के आने के लिए यहां तक गूगल मैप की साहता लेनी होगी यहां की लोकेशन डालने से आपको जंगे मिल जाएगी और आप अगर किसी कमरिशिल टेक्सी वगएरा से आटो से आते हैं तो आपको वह टेक्सी और आटो वाले पहुँचाई देंगे यह जंग्या अब इतनी famous हो चुकी है कि यहां पर आने में आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली तो यह था एक तरीका यहां तक पहुंचने का दोस्तों वो सामने जो टींशेड दिखाई दी रहा है वो है एक्वा लाइन का डीपो मेट्रो स्टेशन और उसी के ठीक सामने य और वहां से जब कथा सुनने के बाद में यहां पर 24 घंटे दंगर चलेगा जो भी शरदाद उजल यहां पर आकर के बोजन प्रसाद घ्रेंड करना चाहेंगे वो इस पंडाल में आकर के घ्रेंड कर पाएंगे चैनल पर पधारे सभी दर्शकों मैं पंडित प्रमोद शर्मा जी का परीचे आपसे करा रहा हूं जो यहां की व्यवस्था को देख रहे हैं और अब आप यही आपको अपने मुख से बताएंगे कि यहां पर पंडाल में क्या क्या कहां कहां पर इंतिजाम किये गए हैं प चौविस घंटे यहां पर हलवाई जो है हाथ प्रस से आए हैं एक हजार कारीगर यहां पर लगे हुए हैं अच्छा जी कल से भंडारा बनने जाए बनना शुरू हो जाएगा और डेली प्रतेक चौविस घंटे जो भी यहां पर सरधालू पहुचेंगे कथा में बाबा ब चौविस घंटारा बनने जा रहा है तीछे भटियां बनके तयार होगी है और सब जो है यहां पर लोग हमारे जो हलवाईयां हो सब कारीगर वगेरा आ चुके हैं ठीक और रात तक और लेवर आ जाएगी तो कल जो है लगबाग पचाशार लोगों की वस्ता है उसके बाद डेली एक लाख लोगों का भोजन जो है यहां बनेगा और जिस दिन देवे दरबार है क्योंकि सर्धालू चादा आएंगे तो उस दिन देड़ से दो लाख लोगों की वस्ता यहां माँ पूर्णा रसोई में होगी तो देवे दरबार कौन सी तारीक को है यह भी दरशकों के लिए बता दीजिए दिवे दरबार बारे तारीक को है आपके चैनल के माध्यम से जो भी सर्धालू इस वीडियो को देखेंगे मैं उनको बताना चाहता हूं के बारे तारीक को देवे दरबार लगेगा ठीक है धन्यवाद पंड़ी जी तैंक्यू वाज सब तो दोस्तो पर यहाँ पर बत्टी लगी हुई हैंगी जिनको कल से यहाँ पर कारिगर अपना यहाँ पर काम करना श ταओ कर देंगे और महा अन्नपूर्णा रसोई के लिए यहाँ बोजन परसादい को बनाना शुरू करेंगे बहुत ही बड़ी रसोई की यहाँ पर वैवस्ता की गई है देख सकते हैं हम यहाँ पर चारों तरफ बहुत सारी कारीगर बैठे होएं हैंगे जो इस वैवस्था को संभालेंगे और आने मादे शरदादु जन freelance यहाँ पर रसौई को तैयार करेंगे तो दोस्तों यहां पर आप देख सकते हो जमीन के भीतर यहां पर बटीयों को तयार कर दिया गया है और यहां पर सभी जो भी अपने कारीगर जन हैंगे वो इस काम को कर रहे हैं आपका क्या नाम है जी और आपका आपका जी और आपका जी जैकुमार जी और आपका जी अजय भोला गोला अच्छा से चीक है जी तो ये सब लोग यहाँ पर बैठके इन बटियों की तेयारी कर रहे हैं और कफ से यहाँ पे भोजन प्रसादी शुरू हो जाएगी जी कल से तो एक डेड़ लाग दो लाग तक का चलेगा खाना एक दम खुला खाना जितने आओ उतना खाओ 24 घंटे के लिए तो सभी भक्तों के लिए आम अंतरन है यहाँ ठीक है जी और कोई विशेश और कोई विशेश बात जो आप कहना चाहें कोई नहीं अपनी साफदा नहीं रखके समाने जी होता जरूरी है सुरक्षा अपने हाथ में बाकी पुलिस प्रशाशन ने जो वेवस्ता कर लिए वो दो समाद ली है यहाँ यहाँ पर क्या नाम बताया जी आपने अपना सुनिल बासकर इनका कहना है जी इस कड़ाई में पांच हजार आदमियों के लिए एक बारी में सबजी बन जाएगी तो कितने कविंटल सब्जी चुड़ जाएगी जिसमें पांच कविंटल के करीब इसमें सब्जी बनेगी कल से कार की और यह हैं टोटल पांच बटियां जो कि इस तरह से यहां पर जमीन को खोद करके बनाई हुए हैंगे यहां पर लकडी रखी जाएगी और यहां पर आग जलाके कड़ाई को रख दिया जाएगा तो यह है श्रीमा अन्यपूर्णा रसोई की थोड़ी सी जानकारी बाकी आपको रो जाना नएने अपडेट मिलते रहेंगे तो चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब ना किया हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लेना तो मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो महामें